Hello students, my name is Vipin and I welcome you all to ixamBee. So students, IBPS AFO का एग्जाम जो इस मंथ के लास्ट में आपका होने वाला है, इस एग्जाम के लिए आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Profit and loss और Profit and loss के कुछ exam-oriented क्वेश्चन हम करेंगे जो डायरेक्ट आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो आपने इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। तो आइए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। So students, Profit and loss यानी कि जिसको हम हिंदी में कहते हैं लाभ और हानि। तो इस टाइप के क्वेश्चन जब आपके एग्जाम में पूछे जाएं तो क्या आपकी डायरेक्ट अप्रोच होनी चाहिए, कैसे आप इन क्वेश्चनों को कम टाइम के अंदर एग्जाम में सॉल्व कर पाएं, वो हम इसमें डिस्कस करेंगे। सो, पहला क्वेश्चन क्या है आपकी स्क्रीन पे, the SP, SP that means selling price and CP that means cost price. तो सेलिंग प्राइस को हम यहाँ पे डिनोट करेंगे एसपी से और कॉस्ट प्राइस को हम डिनोट करेंगे सीपी से। तो यहाँ पे ये कह रहा है कि the selling price of two article is equal. तो हमसे क्या बोला गया है, बेसिक चीजें मैं ये उम्मीद करता हूं कि बेसिक आपको आता होगा कि प्रॉफिट हमारा क्या होता है, when SP is greater than CP that means SP minus CP is equal to profit, and loss हमारा क्या होता है, when CP is greater than SP that means CP minus SP is equal to loss. तो ये बेसिक बातें आपको आती होंगी। तो ये कह रहा है कि उनका जो सेलिंग प्राइस है वो क्या है, इक्वल है। If first article is sold at a profit of 20% and second article is, uh, sold at a loss of 10%, then you have to find the overall profit percent or loss percent. So what should be the best approach? कैसे हम इसे सॉल्व करेंगे? आपने क्या करना है, आप पहले वीडियो को रोकें और खुद को करने की कोशिश करें सॉल्व, फिर अगर आपसे नहीं होगा तो आपने यहाँ पे देखना है। तो आप बताएं मुझे कि अभी आपने पॉज करके देख लिया होगा, अब मैं आपको इसका डायरेक्ट अप्रोच बताता हूं। तो सबसे पहले मैंने आपको परसेंटेज बताया था, तो 20% का फ्रैक्शन वैल्यू क्या होता है? सो आप सभी बच्चे जानते हैं कि 20% का फ्रैक्शन वैल्यू होता है 1/5, that is 1/5, you know. और जो हमारी दूसरी परसेंटेज में यहाँ पे गिवन है 10%, उसका फ्रैक्शन वैल्यू क्या होता है, 10% का फ्रैक्शन वैल्यू होता है that is 1/10। अब मैंने आपको परसेंटेज में ये बताया था कि इस 5 का 20% हमारा ये है, तो इस बात का यहाँ पे क्या मतलब है कि अगर 20% उसे प्रॉफिट होता है तो 5 पे उसे 5 का 20% यानी कि 1, तो 5 पे उसे 1 का प्रॉफिट होता है। और ये जो नीचे वाली वैल्यू हम कंसिडर करते हैं इसको बोलते हैं हम सीपी, इसको हम क्या बोलते हैं, कॉस्ट प्राइस। और जो ये वाली वैल्यू हमारी आती है या तो ये प्रॉफिट हो सकती है या ये लॉस हो सकती है। अगर आपको बोला गया है प्रॉफिट तो जो न्यूमिनेटर में वैल्यू होगी यानी कि जो अंश में वैल्यू होगी उसे हम प्रॉफिट बोलेंगे, और अगर लॉस गिवन है तो यहाँ पे हमें लॉस होगा। तो अगर सीपी ये है, ये हमारा प्रॉफिट है, तो एसपी यहां से कितना होगा, तो आपका क्या होगा सर, एसपी हम बोलते हैं कि जितना हम खरीद के लाए और जितना हमें प्रॉफिट हुआ तो उतने में हमने सामान बेचा। तो इसका मतलब यहाँ पे हमारा सीपी एसपी कितना आ जाएगा, 6, 5 प्लस 1, 5 प्लस 1। सेम केस हम यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे हम देखेंगे कि हमारा एसपी कितना होगा, ये हमारा सीपी है और ये हमारा लॉस है। तो अगर मैं दस रुपए में सामान खरीद के ला रहा हूं, दस रुपए में सामान खरीद के लाया, एक रुपए का मैंने लॉस हुआ मुझे, तो मैंने सामान कितने में बेचा होगा? तो आपका जवाब होगा sir CP minus loss, that means ten minus one. So यहां पे ये चीजें मैंने आपको बता दी और मैं ये उम्मीद करता हूं ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब देखो आपने इसमें एक्स कुछ नहीं लेना है, ये तो मैंने आपको क्लियर करने के लिए बताया। यहां पे लिखेंगे आप सीपी, यहां पे लिखेंगे आप एसपी, एक जगह पे लिखेंगे आप सीपी और एक जगह पे लिखेंगे आप एसपी। उसके बाद आपको क्या करना है, सीपी देखो पहले केस में हमारी कितनी है फर्स्ट आर्टिकल के लिए, तो आपका जो होगा सीपी है फाइव, एसपी कितनी है सिक्स। दूसरे आर्टिकल की अगर मैं बात करूं तो दूसरे आर्टिकल के लिए सीपी कितनी है टेन और एसपी कितनी है नाइन। अब आप अच्छी तरीके से यहाँ पे एक चीज और जानते हैं कि उसने क्या बोल रखा है, ये लाइन पढ़ो कि उनकी जो एसपी है वो एसपी क्या है, इक्वल है। एसपी क्या है, इक्वल है। तो इसका मतलब इस वैल्यू को हमें इक्वल बनाना है। और जब भी किसी चीज को, मैंने आपको अर्थमेटिक में बहुत जगह बताया है कि जब भी हमें एस, किसी चीज को इक्वल बनाना है तो हम एलसीएम के साथ गो थ्रू करते हैं। तो that means what we have to do, we have to take LCM of these two value and six and nine का एलसीएम एटीन होता है, तो इसको हमें एटीन बनाना पड़ेगा और थ्री से मल्टीप्लाई होगी। तो अगर इधर आपने थ्री से मल्टीप्लाई करी तो इधर भी आपको थ्री से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, और अगर इसे एटीन बनाना है तो टू से मल्टीप्लाई, तो इधर भी टू से मल्टीप्लाई। अब देखो इसका एसपी इक्वल हो गया, ये भी अट्ठारह हो गया और ये भी हमारा अट्ठारह हो गया। और यहाँ पे अगर आप सीपी देखें तो ये सीपी हमारा कितने निकल के आ गया, ये सीपी हमारा पंद्रह निकल के आ गया और ये वाला सीपी हमारा यहाँ से बीस निकल के आ गया। तो आप मुझे बताओ कि टोटल यहाँ पे आपकी सीपी कितनी है, टोटल सीपी। तो आपका जवाब होगा सर टोटल सीपी है हमारी बीस और पंद्रह पैंतीस, और टोटल जो हमारी एसपी है that is thirty six. Total SP कितनी है हमारी थर्टी सिक्स। तो हमसे पूछ रहा है overall loss percent and profit percent, तो ओवरऑल सीपी हमारी पैंतीस है, ओवरऑल एसपी हमारी छत्तीस है। तो इसका मतलब हमें यहाँ पे एक का क्या हो रहा है, एक का हमें यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है। तो एक का प्रॉफिट हो रहा है आपको कितने पे, पैंतीस पे, और आपको परसेंट निकालना है तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई, ठीक है। अरे एक का प्रॉफिट हो रहा है ना पैंतीस का छत्तीस में, तो ये कट जाएगा पांच से कट जाएगा ये बीस बार और पांच से कट जाएगा ये सात बार, तो सात दूनी चौदह और हमारा कितना बचा चौदह और छह बीस, यानी कि सात, सात आठ छप्पन और पांच लगभग है ना, तो टू पॉइंट एट फाइव के आसपास। लेकिन प्रॉफिट या लॉस, सीपी छोटा है एसपी बड़ा है, तो जब एसपी बड़ा होता है सीपी से तो हमारा प्रॉफिट होता है, तो टू पॉइंट एट फाइव हमारा क्या आ जाएगा, प्रॉफिट आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन दिख रहा है आपको, ऑप्शन नंबर सेकंड। तो option number second will be the most appropriate right answer. कुछ नहीं करना था आपने, डायरेक्ट आप परसेंटेज लिखते हैं, आपको डायरेक्ट एग्जाम में क्या करना है, बीस परसेंट का मतलब पांच से छह, दस परसेंट का मतलब दस से नौ, इसको इक्वल बनाना है, इधर दो, इधर तीन से मल्टीप्लाई, इधर दो से मल्टीप्लाई, इधर तीन से मल्टीप्लाई, इधर दो से मल्टीप्लाई, डायरेक्ट ये पैंतीस हो जाएगा, अठारह दूनी छत्तीस हो जाएगा, है ना। तो एक बटे पैंतीस इतना लिखना है आपको बस, एग्जाम में आपने इतना करना है। वो आप तब कर पाएंगे जब ये सारी बातें आपके माइंड में एकदम अच्छी तरीके से प्रिपेयर होंगी, राइट। तो ये चीजें आपने देखनी है।
अगर कभी आपको क्या दिया जाए कि 20% का ही प्रॉफिट हो रहा है और 20% का ही लॉस हो रहा है और आपको बोल रखा है एसपी इक्वल है, तो उस केस में डायरेक्ट हमारी अप्रोच होती है एक्स स्क्वायर अपॉन हंड्रेड, जहां पे एक्स हमारा क्या होता है, कॉमन परसेंट, उतना ही प्रॉफिट हो रहा है उतना ही लॉस हो रहा है। अगर 20% का ही प्रॉफिट और 20% का ही लॉस, और इस केस में हमेशा लॉस होता है, तो आपका डायरेक्ट आंसर बताऊं क्या आ जाता, फिर आपने ये कुछ नहीं करना था, 20 का स्क्वायर अपॉन हंड्रेड, तो ये कितना हो जाता चार सौ बटे सौ, तो यहां से आपका आंसर कितना आ जाता फोर परसेंट लॉस। तो डायरेक्ट आप यहां से बता पाते कि आपको फोर परसेंट का लॉस होता। तो ये चीज आपको तब कर पाएंगे जब आपकी कॉमन परसेंट होगी, यानी कि बीस परसेंट का ही लॉस हो रहा है, बीस परसेंट का ही प्रॉफिट हो रहा है, या टेन परसेंट का ही प्रॉफिट हो रहा है, टेन परसेंट का ही लॉस हो रहा है। तो इस टाइप के क्वेश्चन आप तब सॉल्व कर पाएंगे अगर आपको कॉमन परसेंट दी गई हो। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आसान क्वेश्चन था, मैं उम्मीद करता हूं आप समझ चुके होंगे। ये क्वेश्चन क्या है, अब उसने थ्री आर्टिकल परचेज करे on the same cost price. अब इस स्थिति में क्या है, इस अवस्था में आपका कॉस्ट प्राइस इक्वल है। अब क्या है, कॉस्ट प्राइस इक्वल है। पहले वाले को साढ़े बारह परसेंट, दूसरे वाले को साढ़े सैंतीस परसेंट और तीसरे वाले को six point two five percent profit पे उसने बेचा। कुछ नहीं करना था आपने, यहाँ पे लिखो आप सीपी, इधर लिखो आप एसपी। अच्छा, आप जानते हैं अच्छी तरीके से कि ट्वेल्व, आ, ये जो हमारा साढ़े बारह परसेंट होता है, इसकी फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है, वन बाई एट। ऐसे याद होनी चाहिए आपको। थर्टी सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू कितना होता है, थ्री बाई एट। Six point two five बोले आप या सिक्स वन बाई फोर परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू बोले आप वन बाई सिक्सटीन। ये आपको फ्रैक्शन वैल्यू याद होनी चाहिए। बाकी मैंने आपको परसेंटेज की लास्ट वीडियो में सिखाया भी था कि कैसे हम कन्वर्ट करते हैं परसेंटेज को फ्रैक्शन में। तो यहाँ पे हमारा एट हमारा क्या है, एट हमारा यहाँ पे सीपी होगा, एक का प्रॉफिट हुआ तो नौ पे हमने बेच दिया। फिर यह है हमारा आठ और ये हो जाएगा हमारा ग्यारह। सब प्रॉफिट है ना सारे, तो जुड़ते जाएंगे, ऐड होते जाएंगे। Eight plus three, eight plus one, sixteen plus one, तो सिक्सटीन और ये हमारा यहाँ पे कितना हो जाएगा सेवनटीन। लेकिन देखो आप लाइन पढ़ो, लाइन क्या कह रहा है आपसे, वो आपको कह रहा है कि if he gets overall profit, overall profit आपका चार सौ पचास रुपए है, तो इसका मतलब हमें ओवरऑल प्रॉफिट निकालना पड़ेगा पहले यूनिट में। ये सारा काम हमारा यूनिट में हो रहा है। और एक बात उसने यहाँ पे क्या बोल रखी है कि कॉस्ट प्राइस सबका इक्वल है, तो इसका मतलब हमें कॉस्ट प्राइस इक्वल करना पड़ेगा। तो ये हमने कॉस्ट प्राइस इक्वल कर दिया, ये हमारा कॉस्ट प्राइस क्या हो गया इक्वल सिक्सटीन सिक्सटीन सिक्सटीन। तो यहाँ हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ भी टू से और यहाँ से वन तो हमारा है ही। तो ये हो जाएगा हमारा सिक्सटीन, ये हो जाएगा हमारा सिक्सटीन और ये हो जाएगा हमारा सिक्सटीन, ये हो जाएगा हमारा एटीन, ये हो जाएगा हमारा ट्वेंटी टू और ये हो जाएगा हमारा सेवनटीन। तो ये कितना होगा भाई टोटल सीपी फोर्टी एट, टोटल एसपी कितना होगा अठारह और बाईस और अठारह चालीस और दस, चालीस और सत्रह सत्तावन, कितना होगा सत्तावन। तो ये टोटल सीपी है, ये टोटल एसपी है। एक हमारा टोटल क्या है सीपी है, एक टोटल एसपी है। तो यहाँ पे देखेंगे आप, आपको टोटल कितने का प्रॉफिट हो रहा है, नौ यूनिट का प्रॉफिट हो रहा है। प्रॉफिट आपको कितने का हो रहा है, नौ यूनिट का हो रहा है।
According to the fraction value we have a profit of 9 unit, but according to the question there is actual profit of 450 rupees. That means the value of 9 is 450 rupees. Now what we have to do, अब देखें आप तो 9 की वैल्यू अगर 450 है, हमें क्या बताना है, कॉस्ट प्राइस बताना है, इसका मतलब हमें 16 की वैल्यू निकालनी है। तो बेटा अगर 9 की वैल्यू 450 है तो एक का वैल्यू कितना होगा, तो आपका जो होगा सर एक का वैल्यू होगा 50, 1 का वैल्यू होगा 50, और आपको वैल्यू किसका निकालना है, you have to find the value of 60 which is हमारा 16 जो हमारा क्या है कॉस्ट प्राइस। तो 16 गुणा 50 हमारा कितना हो जाएगा यहाँ पे 800। तो 800 is the most appropriate answer, option number 4। तो लेंथी क्वेश्चन है, आपने ये नहीं करना है कि let the CP of first article is X, let the CP of, uh, second article is X। तो यहाँ पे एक्स पे, एक्स पे फिर आप क्या करो कि साढ़े बारह परसेंट का आप इंक्रीजमेंट करो, फिर उसका एसपी निकालो, तो वहां से वो चीजें बहुत मुश्किल हो जाएंगी। ये इजीएस्ट अप्रोच है इसको करने की, this is the easiest approach to solve such kind of question. तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप समझ चुके होंगे और दोबारा जो है आप इसको देखने का प्रयास भी करें अगर आपको समझ नहीं आया है। अगले प्रश्न की तरफ अगर हम चले तो ये भी अच्छा क्वेश्चन है। देखो इसका क्या अप्रोच होना चाहिए हमारा, इसका आप पहले वीडियो रोकें एक बार और करने की कोशिश करें क्या आपका आंसर निकल के आता है, फिर मैं आपको बताता हूं कि what should be the best approach. देखिए कुछ नहीं करना है आपने इसमें, मैं उम्मीद करता हूं कि आपने वीडियो रोकी होगी और आपने ट्राई भी कर लिया होगा। तो ये कह रहा है कि एसपी का 6%, यहाँ पे डबल डबल बार है, नहीं तो सामान्य सा क्वेश्चन क्या आता है कि CP of 12 article is equal to SP of 18 article, then find the profit percent and loss percent. तो वहां से आप आसानी से निकाल देते हैं। लेकिन जब यहाँ पे ऐसे आए कि 6% of SP, 8% of CP, 9% of SP is 2 rupees more than 8% of CP, then what is the value of CP? तो अगर ऐसा आए क्वेश्चन तो फिर क्या अप्रोच होनी चाहिए, तो आप लिखेंगे एसपी का 6%, डायरेक्ट लिखेंगे आप जैसे जैसे बोलता जा रहा है, इज इक्वल टू सीपी का 8%, सीपी का 8%। तो आप यहां से देखेंगे परसेंटेज से परसेंटेज कैंसिल हो जाएगा भाई, परसेंटेज से परसेंटेज कैंसिल हो जाएगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि एसपी बटे सीपी क्या होगा, तो आपका जो होगा एसपी बटे सीपी होगा आपका आठ बटे छह, आठ बटे छह। तो देखो अगर हमसे खाली यहाँ पे वो इतनी लाइन तक देके यहाँ तक, यहाँ तक उसने दिया होता और वो बोलता हमसे कि आप अब हमें प्रॉफिट परसेंट या लॉस परसेंट बताओ, तो फिर तो कुछ करना नहीं था। इसके आगे आप टू बाई सिक्स यानी कि one by three, thirty three, one by three percent हमारा आंसर आ जाता। लेकिन उसने आगे भी हमें क्वेश्चन सॉल्व कराया है कि 9% of SP is 2 rupees more than 8% of CP. तो आप क्या करें ना, हो तो यहां से भी जाएगा ये, लेकिन आप इसको 100 से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करें, और मल्टीप्लाई करने का रीजन ये है कि फिर हमारी कैलकुलेशन आसान हो जाएगी। और अगर आप देखेंगे तो ये बन जाएगा हमारा 800 और ये बन जाएगा हमारा 600। रेशियो में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यहां से भी रेशियो 8 और 6 का रेशियो आएगा हमारा। तो अब हम फर्दर इसे अगर सॉल्व करेंगे तो अब हम जो सेकंड लाइन है एंड के बाद वहां से इसे सॉल्व करेंगे कि 9% ऑफ एसपी। तो हमने एसपी कितना निकाला भाई, एसपी निकाला हमने यहां से 800, तो 800 का 9% 800 का 9% कितना होगा? अब अगर मैं इसको हटा दूं यहां से परसेंटेज को तो नीचे आ जाएगा 100, नीचे क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा 100। तो जब नीचे 100 आ जाएगा तो ये आ जाएगा हमारा 72, ये आ जाएगा हमारा 72। और दूसरी बात वो कह रहा है कि two rupees more than eight percent of CP, तो सीपी हमारा कितना है यहाँ से 600, और 600 का कितना परसेंट, 8%। तो यहां से आप देखेंगे इसे कितना आ जाएगा, ये 48 आ जाएगा। देखो 48 आ जाएगा। अब मैं आपसे अगर पूछूं कि जो ये एसपी वाली है टर्म और ये टर्म हमारी कौन सी वाली है, ये टर्म हमारी सीपी वाली है। तो अकॉर्डिंग टू द, जब हमने इसको 800 एंड 600 अज्यूम कराया तो हमारे अकॉर्डिंग ये डाटा कितना ज्यादा है, तो आप बोलोगे सर हमारे अकॉर्डिंग ये 24 ज्यादा है, हमारे अकॉर्डिंग ये डाटा 24 यूनिट क्या है, इंक्रीज करता है सीपी सीपी एसपी वाले से। But according to the question this data is increases by two rupees more, यानी कि अगर रुपी के टर्म में हम बात करें अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन तो ये दो रुपए ज्यादा है। तो इसका मतलब 24 की वैल्यू कितनी है, दो रुपीज है। 24 की वैल्यू कितनी है, दो रुपीज है। तो वन की वैल्यू कितनी होगी, वन की वैल्यू होगी two by twenty four rupees, two by twenty four rupees. तो हमें निकालना क्या है, टू बाई ट्वेंटी फोर को हम क्या लिख सकते हैं, अगर आप लिखना चाहें तो इसको लिख सकते हैं एक बटे बारह, इसको हम क्या लिख सकते हैं, वन बाई ट्वेल्व रुपीज। उसने हमसे क्या पूछा है, उसने हमसे पूछा है व्हाट इज द सीपी, उसने हमसे सीपी पूछा है और सीपी हमने हमारे अकॉर्डिंग कितना है 600, हमारे अकॉर्डिंग सीपी कितना है 600। तो आप क्या कर देंगे, 600 का आप क्या कर देंगे, 600 का आप वन बाई ट्वेल्व निकाल देंगे। अब भाई वन यूनिट की वैल्यू कितनी है, वन यूनिट की वैल्यू वन बाई ट्वेल्व है, तो 600 यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, 600 इंटू वन बाई ट्वेल्व, तो बारह पंजे साठ, यानी कि जो सीपी हमारा वो कितना आ जाएगा 500। तो 500 इसका मोस्ट अप्रोप्रिएट राइट आंसर हो जाएगा। तो आसान क्वेश्चन था, आपने फंबल नहीं होना है। कैसे इसमें दो दो लाइन दी है, डायरेक्ट जैसे जैसे वो बोला, जैसे जैसे मैंने आपको बताया है वैसे वैसे आपने चीजें लिखनी है। और यहाँ पे आपने 800 और 600 ये अपनी मर्जी से मान लिया, आप 8 और 6 का रेशियो कुछ भी बना सकते हैं, आप 50 से मल्टीप्लाई कर लो, चलो तो 50 से हो जाएगा 400 और ये हो जाएगा हमारा 300। तो यहां से भी आंसर वही आएगा, चाहे आप करके देख लेना, आंसर में चेंजेस नहीं आएगा, लेकिन यहां से हमारी थोड़ा कैलकुलेशन आसान हो जाती है, इसलिए मैंने इसे 100 से मल्टीप्लाई करा। आसान क्वेश्चन था, अप्रोच मैंने आपको सिखा दी है, अगर एग्जाम में आए तो आप आसानी से इसे सॉल्व कर जाएं। अगर आपसे एसपी पूछता तो फिर आप यहाँ पे 800 की वैल्यू निकालते, 800 इंटू वन बाई ट्वेल्व, फिर वो आपका आंसर वहां से निकल के आ जाता। तो अच्छा क्वेश्चन था ये। ऐसे क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे तो मैं उम्मीद करता हूं आप इसे सॉल्व कर ले जाएंगे। तो ये हमारा आज का वीडियो था, कुछ मैंने आपको बेहतरीन कंसेप्ट बताए हैं। कुछ भी अगर आपका डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें, इसका आंसर आपने बताना है, क्या अप्रोच होगी आपकी, ठीक है। और ये क्वेश्चन इसका आंसर भी आपने बताना है। देखो मैंने कंसेप्ट बताया था पहले क्वेश्चन की लास्ट में एक्स स्क्वायर बाय हंड्रेड वाला, तो कुछ हिंट भी मैंने आपको दे दी है। तो ये चीजें यूज करनी है आपने और कमेंट बॉक्स में आपने आंसर देना है।
कौन सा आंसर आपका निकल के आता है। तो कुछ भी अगर आपका डाउट होता है इस वीडियो के रिगार्डिंग कमेंट बॉक्स में लिखें, और किसी भी पर्टिकुलर कंसेप्ट पे या पर्टिकुलर कोई टॉपिक उस पे आप वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं कि सर इस टॉपिक पे अभी हमारी कमांड कम है, इस पे वीडियो बना के हमारे सामने लेके आए। तो मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों की डिमांड पे मैं खरा उतरूं। तो आपने क्या करना है, आपने मैक्सिमम शेयर करना है और कमेंट बॉक्स में आंसर देना है, लाइक भी करना है, शेयर भी करना है जितने आपके टेलीग्राम चैनल हैं, ताकि सभी बच्चों को इस वीडियो का लाभ मिल सके। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इसी उत्साह उमंग के साथ। Thank you for watching.